एंड ऑफ Hulk क्या Hulk का काम तमाम हो चुका है? तो देखो यार, Hulk Marvel का सबसे ज्यादा डिस्ट्रक्टिव कैरेक्टर है, यानी कि तबाही मचाने वाला कैरेक्टर है। लेकिन Hulk तबाही मचाएगा कहाँ यार, क्योंकि बेचारे की कोई मूवी ही नहीं बनाता है, जबकि उसके साथ वालों की कितनी सारी मूवीज आ चुकी हैं। Captain America की तीन मूवीज आ चुकी हैं, Ironman की तीन, Thor की तो चार आ चुकी है, भाई एंटमैन तक की भी तीन आ गई है यार। लेकिन चलो यहाँ तक तो जैसे तैसे मान लिया, लेकिन यार सी Hulk जो Hulk के खून से बनी है उस तक की यार एक अलग से वेब सीरीज आ रखी है। और जो Hulk की लास्ट सोलो मूवी आई थी वो आई थी लगभग 15-16 साल पहले 2008 में। लेकिन Marvel ने अपनी बहुत सारी मूवीज में Hulk को दिखाया जरूर है, दिखाया तो क्या ज्यादा है, मतलब पिटाया ज्यादा है। कभी Hulk एज ऑफ अल्ट्रॉन में Ironman से पिटता है, Thor रैग्नारोक में Thor से पिटता है, और इन्फिनिटी वॉर मूवी में थैनोस से पिटता है, और ऐसा पिटता है कि भाई उस मूवी में दोबारा Hulk ही नहीं बन पाता। लेकिन आखिर दिक्कत क्या है यार, आखिर Marvel Hulk पर मूवी बनाना क्यों नहीं चाहता? क्या Marvel को Hulk के थोपड़े से दिक्कत है? तो देखो यार ऐसा नहीं है, ऑफ कोर्स ऐसा नहीं है। Marvel के पास Hulk के अभी भी पूरी तरीके से राइट्स नहीं है। तो देखो जब यूनिवर्सल पिक्चर्स ने फरवरी 2006 में Marvel को Hulk के प्रोडक्शन के राइट्स दिए थे, और तब यूनिवर्सल वालों ने एक और शर्त रखी थी कि जो 2008 में दी इनक्रेडिबल Hulk मूवी आई थी, इससे लगभग 15 साल बाद यानी कि जून 2023 में Marvel को Hulk के डिस्ट्रीब्यूशन के राइट्स मिलेंगे। लेकिन इसमें भी एक शर्त थी, भाई कितनी शर्तें हैं यार, कि अगर Marvel Hulk पर कोई सोलो मूवी बनाता है या फिर कोई ऐसी मूवी बनाता है जिसका मेन कैरेक्टर Hulk है, और इस सिचुएशन में यूनिवर्सल पिक्चर्स वालों के पास वो राइट्स हैं कि वो इस मूवी को बनाने से मना कर सकते हैं। और शायद इसीलिए Hulk की कोई सोलो मूवी नहीं आ रही है और उसे किसी भी मूवी में उतना ज्यादा नहीं दिखाया जा रहा है। और अब तो मार्क रुफेलो जो Hulk का रोल करते हैं, उन्होंने कहा कि Hulk की सोलो मूवी तो वो भी करना चाहते हैं, लेकिन उन्हें पता है कि ऐसा कभी नहीं हो सकता, क्योंकि अगर Hulk की मूवी बनानी है तो उसमें किसी और सुपर हीरो की मूवी के मुकाबले दो तीन गुना ज्यादा पैसा लगेगा, जो कि हंड्रेड परसेंट सही बात है यार। क्योंकि Hulk एक ऐसा कैरेक्टर है जिसका काम ही है तबाही मचाना, तोड़ फोड़ करना, और अगर तबाही मचानी है तो भाई पैसा भी उतना ही चाहिए। और शायद यही कारण है यार कि Marvel Hulk पर कोई सोलो मूवी नहीं बनाना चाहता। लेकिन मैं ये भी नहीं कह रहा हूँ यार कि Hulk की कोई सोलो मूवी आएगी ही नहीं, आ सकती है लेकिन फिलहाल तो नहीं आएगी। लेकिन Hulk शायद Marvel की और मूवीज जैसे कि Avengers वगैरह में दिखता रहेगा। लेकिन अब मेरा अंडरग्राउंड होने का टाइम आ गया है, क्योंकि इस वीडियो में इतना ही। और अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक वाइक मार देना यार, और चैनल को सब्सक्राइब तो पक्का से कर देना। चलो बाय।